Hello and welcome guys, मैं हूं बलवंत कुमार, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल BIOLOGY ADDA। तो दोस्तों आज आपके बीच plant kingdom से कुछ mcq लेके आ, आए हुए हैं। तो चलिए देखते हैं, पहले सवाल को सॉल्व करते हैं, फिर बातचीत होगी। पहला सवाल है, वॉलवॉक्स, क्लेमाइडोमोनास एवं कारा उदाहरण है कौन सा एल्गी का? ये Volvox, Chlamydomonas and Chara all are जो है ये सब क्या है, सभी के सभी क्या हैं, एल्गी हैं। तो चलिए, पहला है हरा शैवाल, दूसरा है भूरा शैवाल और तीसरा है लाल शैवाल और चौथा है सभी ऑप्शन। भैया इतना जान लो कि वॉलवॉक्स, वॉलवॉक्स, यूलोथ्रिक्स, स्पाइरोगायरा, स्पाइरोगायरा, क्लेमाइडोमोनास ये एंड कारा, ये सभी के सभी क्या हैं, ग्रीन एल्गी। क्या है भैया, ग्रीन एल्गी, यानी कि हरा शैवाल, हरा, हरा शैवाल। दोस्तों हरा शैवाल को क्लोरोफाइसी भी बोलते हैं। क्लोरोफिल ए और बी इसमें वर्णक के रूप में प्रेजेंट होता है, आ, तो इसलिए इसे मतलब ये ग्रीन एल्गी है, हरा होता है, इसका कलर हरा हरा होता है, इसलिए इसका नाम हरा शैवाल पड़ गया है due to dominance of chlorophyll A and B. ये फोटोसिंथेटिक सिंथेटिक होते हैं, सभी एल्गी फोटोसिंथेटिक होते हैं, यानी कि ऑटोट्रॉफिक होते हैं, अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। तो हमारा यहाँ पे कौन कौन सा ऑप्शन दिया हुआ है, वॉलवॉक्स, क्लेमाइडोमोनास एंड कारा, ये तीनों के बारे में पूछ रहा है कि ये क्या है। तो मैंने आपको लिख ही दिया कि ग्रीन एल्गी का उदाहरण है, हरा शैवाल का उदाहरण है, तो लाल शैवाल नहीं होगा, अर्थात डी भी नहीं होगा तो, और भूरा शैवाल भी नहीं होगा। आंसर हमारा क्या हो जाएगा, हरा शैवाल। चलिए ताली बजाइए। अगला सवाल है, लेमिनेरिया फ्यूकस डिक्टियोटा उदाहरण है। भैया जान लो, Laminaria, Fucus, Dictyota and Sargassum, ये तीनों, ये चारों उदाहरण हैं किसके, भूरे शैवाल के। लेमिनेरिया, डिक्टियोटा, सार्गेसम and Fucus, ये सभी उदाहरण किसके हैं? ब्राउन एल्गी के उदाहरण है भैया। हिंदी में भूरा शैवाल बोलेंगे इसको, और इसको फियोफाइसी भी बोलते हैं। चलो ठीक है, इतना पे काम है। फियोफाइसी भी बोलते हैं इसको, भूरा शैवाल को क्या बोलते हैं? फियोफाइसी भी बोलते हैं। तो यहाँ पे दिया हुआ है हमारा लेमिनेरिया, फ्यूकस, डिक्टियोटा, सरगेसम को यहाँ पे नहीं लिखा गया, चलो कोई बात नहीं, ये उदाहरण है किसके। तो यहाँ तो हरा शैवाल देख ही लिया था आपके पास, वॉल्वॉक्स, यूलोथ्रिक्स, स्पाइरोगायरा, क्लाइडो, क्लेमाइडोमोनास एंड कारा, इसमें से कोई एक भी नहीं है, तो ये हरा शैवाल तो होगा नहीं यहाँ पे, है ना। बच गए हैं क्या? भूरा शैवाल और लाल शैवाल। हमने आपको बता दिया कि लेमिनेरिया, डिक्टियोटा, फ्यूकस, सार्गेसम ये सब क्या है? ब्राउन एल्गी यानी फियोफाइसी भूरे शैवाल के उदाहरण हैं। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? लाल शैवाल भी नहीं होगा, आंसर डी तो होगा ही नहीं, फिर आंसर क्या हो जाएगा? बी, यानी कि भूरा शैवाल। अगला प्रश्न है, पोरफायरा पॉलीसिफोनिया उदाहरण है, किसका उदाहरण है भैया? हरा शैवाल, भूरा शैवाल, लाल शैवाल एंड सभी। यहाँ देख लो आप, ग्रीन एल्गी में कहीं भी पॉलीसिफोनिया पोरफायरा है क्या? नहीं है। और अगर नहीं है तो यहाँ तो चलो हरा शैवाल तो होगा ही नहीं। अगला लेमिनेरिया, डिक्टियोटा, फ्यूकस, सार्गेसम, ये चारों में से कोई एक भी नहीं है, तो ये पोरफायरा और पॉलीसिफोनिया एक अलग ही उदाहरण है, तो यहाँ समझ लो कि ये भूरा शैवाल भी नहीं होगा। अब बच गया लाल शैवाल। इतना जान लो कि लाल शैवाल का जो उदाहरण होता है ना भैया, वो होता है पोप्पो गराजेली। पोप्पो गराजेली ये मेरे द्वारा बनाया गया ट्रिक है, ठीक ना। इसको अलग अलग पोपो फनी है थोड़ा सा, आ, पोपो गरा, जी आर ए गरा, जी ई एल आई जेली। अब इसको थोड़ा हम तोड़ के देखते हैं। पी ओ से पोरफायरा, पी ओ से पॉलीसिफोनिया, ठीक ना, और जी आर, जी आर ए से ग्रासिलारिया और जी, जी ई एल आई से जेलिडियम। तो ये आपका हो गया Porphyra, Gracilaria, Porphyra, Polysiphonia, Gracilaria and Gelidium. किसके एग्जाम्पल हो जाएंगे भैया? ये लाल शैवाल, रेड एल्गी या रोडोफाइसी भी बोलते हैं इसको, तो उसके उदाहरण हो जाएंगे। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? आंसर सी हो जाएगा। यहाँ पे मैं आपको लाल, मतलब लाल शैवाल का उदाहरण लिख देता हूं, पोरफायरा, पॉलीसिफोनिया, ग्रासिलारिया एंड जेलिडियम।
ये आपके उदाहरण हो जाएंगे। यहाँ पे दिए हुए उदाहरण में पोरफायरा, पॉलीसिफोनिया एंड ग्रासिलारिया। यहाँ पे सिर्फ पोरफायरा और पॉलीसिफोनिया दिया हुआ है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? लाल शैवाल। वैसे या आप या चारों इसके एग्जाम्पल याद कर लेंगे, नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण है एंड कॉन्सेप्चुअली भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। हमें तो लगता है कि एलेवेंथ की जितने भी टॉपिक है ना, वो ट्वेल्थ पे बहुत ज़्यादा भारी पड़ते हैं। जेनेटिक्स को अगर ट्वेल्थ से निकाल दिया जाए तो हमें नहीं लगता कि कोई दम बचेगा ट्वेल्थ के बायो में। और बाकी एलेवेंथ की बायो की बात है तो जो भी है बिल्कुल धांसू है, चाहे वो प्लांट एनाटॉमी हो, एनिमल एनाटॉमी हो, उसके बाद animal physiology, plant sorry human physio physiology हो, उसके बाद प्लांट फिजियोलॉजी है, animal kingdom, plant kingdom, cell, biomolecules, ये सब एक पे एक धांसू चैप्टर जो है वो इलेवेंथ में लेके दिए हैं। तो चलो इसका कॉन्सेप्ट यहाँ तो हम देख लिए हैं। आप पप्पो ग्राजेली आप याद रखना, कभी भी पप्पो ग्राजेली याद रखोगे आपको याद आ जाएगा। पोरफायरा, पॉलीसिफोनिया, ग्रासिलारिया एंड जेलिडियम, चारों मैंने आपको लिख भी दिया है, वैसे कोई दिक्कत नहीं है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? लाल शैवाल। क्वेश्चन नंबर चार है, हरा शैवाल में कौन सा वर्णक पाया जाता है? याद रखना क्लोरोफिल फ्यूकोजेंथीन जो है, क्लोरोफिल ए और सी, ए और सी, सी जो होता है ए मतलब B, A B, A C, A D, trick है, बस इसे याद रखना है। बी से शुरू करना और डी तक पहुंच जाना है, कुछ नहीं करना है इसमें, याद रखना है सीक्वेंस से, हरा शैवाल, भूरा शैवाल, लाल शैवाल। तो एक नंबर पे हरा शैवाल को रखना है, दो नंबर पे भूरा शैवाल को रखना है, तीन नंबर पे लाल शैवाल को रखना है। लाल में क्या होता है? रेड। अंतिम में क्या आता है? डी। तो यहाँ पे देख लेना है कि ये डी जो है यहाँ पे ये क्या हो गया, इससे हम समझ जाएंगे ए और डी है तो इसका मतलब है कि ये क्या है, लाल शैवाल का उदाहरण है। किसका उदाहरण है? लाल शैवाल, अर्थात रेड एल्गी का उदाहरण है, रेड एल्गी। चलिए यहाँ इतना समझ गए। उसके बाद यहाँ पे ए से शुरू करना है, हरा शैवाल जो है वो मेरा पहला होगा, तो ए जो है ए और बी, तो बी क्या है पहला होगा, ए सब में कॉमन है, ए सब में कॉमन है, तो बी सी डी, बी को देना है, हरा को दे देना है, यानी पहले नंबर शुरू करना है, एक नंबर पहले वाले को दे देना है। तो ये बी क्या हो जाएगा, हरा शैवाल, और ये क्या हो जाएगा, सी क्या हो जाएगा, भूरा शैवाल, ब्राउन एल्गी। समझ गए दोस्तों, ब्राउन एल्गी हो जाएगा। और ये पहले नंबर पे जो हरा शैवाल को मैंने खड़ा किया है उसको मान लिया जाए एक्स वाई जेड लाइन से मैंने खड़ा कर दिया, और इसको बांटना है, सीरियल से बांटना है, ए सबको कॉमन देना है, और उसके बाद पहले वाले को बी देना है, दूसरे वाले को सी देना है, और तीसरे वाले को डी देना है। तो आपको यहाँ से आपका आंसर निकल के, ट्रिक से आंसर निकल के आ जाएगा। ये क्या होगा, हरा शैवाल का क्लोरोफिल ए और बी। हरा शैवाल में कौन सा वर्णक पाया जाता है? पिगमेंट पाया जाता है, तो आपको क्लोरोफिल ए और बी पाया जाएगा। इसी वजह से क्या होता है, हरे शैवाल का रंग जो होता है हरा होता है। चलिए हमारे बीच अगला सवाल है, भूरे शैवाल में कौन सा वर्णक पाया जाता है? बहुत ही आसान है, मैंने आपको सिखा दिया है, सीरियल से रखना है। हरा शैवाल, हरा शैवाल, भूरा शैवाल और लाल शैवाल। डी के वजह से मैंने ऑलरेडी बोल दिया कि इसका क्या हो जाएगा, ए और डी, साथ में क्या आ जाएंगे, फाइको इरिथ्रीन आ जाएंगे। यहाँ पे क्या है, ए और बी, ए सब में वैसे कॉमन होगा, यहाँ डी चला गया इसमें, और बी सीरियल से बांटना शुरू करेंगे तो बी पहले किसको चला जाएगा, हरा को, और फिर भूरे को क्या जाएगा, सी। तो ये आपका क्या आ जाएगा, यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, ए और सी। इसमें है ए और सी, ये तो हरा शैवाल हो गया, ये आप जानते हैं, यहाँ पे बता ही दिया मैंने कि आपको लाल शैवाल का उदाहरण हो जाएगा। तो ए और सी और फ्यूकोजेंथिन ये किसके उदाहरण हो जाएंगे भैया, ये उदाहरण हो जाएंगे आपके भूरे शैवाल को। बोल दे सियावर रामचंद्र की जय। आप जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम तुरंत आपके बीच आ रहे हैं। हेलो गाइज, एक बार फिर से स्वागत है। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके बीच है, लाल शैवाल में कौन सा वर्णक पाया जाता है? मैंने वहां पे हरा शैवाल का वर्णक किया था, भूरे शैवाल का किया था। मैंने बोला था कि जिसमें डी होगा समझ जाना, क्योंकि रेड, लाल का इंग्लिश क्या होता है, रेड, रेड के लास्ट में क्या है, डी। इसी ट्रिक से समझ जा, समझ जाना है कि किस में होगा। क्या इसमें डी है? नहीं है, ए और बी है। ये तो ऑलरेडी हरे शैवाल का है। क्लोरोफिल ए और सी फ्यूकोजेंथिन किसका हो जाएगा, भूरे शैवाल का। और ए और डी एंड फाइकोइरिथ्रिन जो है वो chlorophyll, chlorophyll A D phycoerythrin, ये क्या हो जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा। और ये दोनों आंसर आपका नहीं होगा, A B and D answer नहीं होगा, आपका आंसर क्या हो जाएगा, डी। नेक्स्ट सवाल है, क्लोरोफाइसी अपना भोजन संचित करता है। क्लोरोफाइसी हरे शैवाल को बोला जाता है, याद रखिएगा हमेशा हरे शैवाल को बोला जाता है, या ग्रीन एल्गी, ग्रीन एल्गी भी बोल सकते हैं इसको, ग्रीन एल्गी को ही क्लोरोफाइसी बोला जाता है। तो इसमें क्या है कि इसका जो फूड होता है वो स्टार्च के रूप में संचित होता है।
मैनिटॉल और लेमिनेरिन जो है ये भूरे शैवाल संचित करते हैं अपना भोजन। मैनिटॉल और लेमिनेरिन के रूप में, फ्लोरिडियन स्टार्च के रूप में क्या करता है, लाल शैवाल अपना भोजन संचित करता है, लाल शैवाल यानी कि रेड एल्गी। चलिए फियोफाइसी, इसे ब्राउन एल्गी बोलते हैं, फियोफाइसी को ब्राउन एल्गी, ब्राउन एल्गी बोलते हैं और इसे भूरा शैवाल भी बोलते हैं। अंग्रेजी में ब्राउन बोलिए, हिंदी में भूरा बोलिए, बात बराबर ही है। तो मैंने आपको यही बता दिया है कि मैनिटॉल और लेमिनेरिन जो किसका है एग्जाम्पल, भूरे शैवाल का है। तो फियोफाइसी का एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, मैनिटॉल एंड लेमिनेरिन। अगला सवाल है रेडोफाइसी, लाल एल्गी को बोलते हैं, यानी कि लाल शैवाल को बोलते हैं, लाल शैवाल, शैवाल, रेड एल्गी, रेड एल्गी, समझ रहे हो ना बाबू, समझो, समझना जरूरी है, और नहीं समझिएगा ना तो बकरी चराइएगा, इसलिए पहले समझिए बढ़िया से। तो ये क्या है, रेड एल्गी है, रेडोफाइसी को ही रेड एल्गी बोलते हैं। मैंने आपको यहाँ बोला था ना कि मतलब हरा शैवाल का स्टार्च के रूप में होता है, लेमिनेरिन, मैनिटॉल जो है आ, ये क्या होता है, भूरे शैवाल का होता, तो बच गया फ्लोरिडियन और स्टार्च, तो ये क्या हो जाएगा, लाल शैवाल का एग्जाम्पल हो जाएगा आपका। ये दोनों इसमें आंसर नहीं होगा, आंसर होगा सी फ्लोरिडियन स्टार्च। आप दसवां और आखिरी सवाल है, हरे शैवाल की कोशिका भित्ति बनी होती है। भैया हरा शैवाल जो होता है उसकी कोशिका भित्ति जो है वो सेल्यूलोज की बनी होती है। हेमी सेल्यूलोज और एल्जीन जो है वो भूरे शैवाल की होती है, भूरे शैवाल की, भूरे शैवाल। और हेमिसेल्यूलोज तो छोड़ दीजिए, वो वापस लाल शैवाल जो होता है ये क्या होता है, लाल शैवाल, लाल शैवाल, ये भी सेल्यूलोज, इसकी भी कोशिका भित्ति क्या किस चीज की बनी होती है, सेल्यूलोज की बनी होती है। चलिए आज का यहीं पे खत्म होता है हमारा लेक्चर वीडियो क्वेश्चन आंसर MCQ का। तो उम्मीद है आप लोग स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे, जहां भी रहें मस्त रहें, आबाद रहें, जिंदाबाद रहें। हमारी सारी शुभकामनाएं आपके साथ है। अच्छे से पढ़ाई कीजिए एक आत्मविश्वास के साथ। आत्मविश्वास होना विद्यार्थी के लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ है। एक छोटी सी घटना महाभारत की मैं बता रहा हूँ आप लोगों को। आ, मैं एक बार महाभारत का एक वीडियो देख रहा था, तो उसमें अर्जुन ने श्री कृष्ण को पूछा था कि सखा इस दुनिया में सबसे सुंदर कौन?
अर्जुन ने बहुत ही विनम्रता से हंसते हुए जवाब दिया था, मैं पार्थ और कौन। तो वही बात है, उनको आत्मविश्वास था कि हूं मैं सबसे अच्छा। भले वो सांवले थे अलग बात है, लेकिन उन्होंने बताया कि मैं हूं दुनिया में सबसे बेहतर और सबसे अच्छा। क्यों? वो नहीं बोल रहे थे, उनकी आत्मविश्वास बोल रही थी। तो आप अपने ऊपर आत्मविश्वास बनाए रखें, आप मेहनत करें, मेरी सारी शुभकामनाएं आपके साथ है। Best of luck.